एक YouTube channel kaise banaye अपने स्मार्टफोन से, इस टॉपिक पे मैंने वीडियोज़ बनाई हुई है, लेकिन वो जो वीडियो बनाई है मैंने उसमें मैंने कंप्यूटर के थ्रू सारी चीज़ें बताई हैं कि कंप्यूटर या लैपटॉप पे आप किस तरीके से चैनल क्रिएट कर सकते हो। और आज की ये जो वीडियो है, इस वीडियो में हम सारी चीज़ें सीखेंगे स्टेप बाय स्टेप करके, और सब कुछ यानी कि हर एक चीज़ अपने मोबाइल से करना सीखेंगे कि किस तरीके से एक ईमेल आईडी क्रिएट करनी है, कैसे चैनल को क्रिएट करना है, चैनल का नाम कैसे रखना है, फिर उसके बाद उसके अंदर की जो भी सेटिंग्स होती हैं, जो इंपॉर्टेंट सेटिंग्स होती हैं, वो सब कुछ करेंगे, चैनल को वेरीफाई करना सीखेंगे। ये सारे स्टेप्स जितने हैं एक चैनल को बनाने के लिए, जितने भी इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं, वो सब कुछ हम वन बाय वन करके इस वीडियो में सीखने वाले हैं। तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। देखिए, सबसे पहली बात आपको पता है कि हर एक नए चैनल पे क्राइटेरिया होता है चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम और एक हज़ार सब्सक्राइबर्स। ये दोनों चीज़ें जब कंप्लीट होती हैं तो हमारा चैनल मोनेटाइज हो जाता है। लेकिन इसके अलावा एक जब चैनल को हम स्टार्ट करने जाते हैं तो उसके लिए हमारे पास क्या क्या होना चाहिए, ठीक है। स्मार्टफोन है, इंटरनेट की कनेक्टिविटी है, इसके अलावा एक ईमेल आईडी होना ही चाहिए। तो ईमेल आईडी अगर आपके पास पहले से अवेलेबल है तो आप उसके थ्रू भी अपना चैनल क्रिएट कर सकते हो, नहीं तो सबसे बेहतर यही रहेगा आप एक नया ईमेल आईडी यानी कि एकदम से एक फ्रेश ईमेल आईडी क्रिएट करो और उसी से अपना चैनल क्रिएट करो। इसके साथ साथ एक मोबाइल नंबर भी आपके पास होना चाहिए जिसके थ्रू हम अपने चैनल को वेरीफाई करेंगे। और चैनल को वेरीफाई करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जब तक आप अपने चैनल को वेरीफाई नहीं करोगे तब तक उस पर आप थंबनेल नहीं लगा पाओगे, लाइव नहीं जा पाओगे, पंद्रह मिनट से ज़्यादा की वीडियोज़ अपलोड नहीं कर पाओगे, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो ये सब कुछ हमें करना होता है। तो ये सारी चीज़ें हम वन बाय वन करके सीखने वाले हैं, तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। अब एक दो चीज़ें और हैं जो मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब भी आप नया चैनल क्रिएट करने जा रहे हो तो अपने चैनल का नाम एकदम से सोच समझ के आपको रखना है। ऐसा नहीं कि हड़बड़ी में आपने कुछ भी रख दिया, ऐसा नहीं करना है। जब भी आप अपना नया चैनल बनाने जाओगे तो उससे रिलेटेड अगर दो चार दस जितने भी नाम आ रहे हैं पहले आप पेपर पे लिख लेना, उसके बाद उसको यूट्यूब पे सर्च करके देखना कि उससे सेम चैनल नेम है कि नहीं। अगर नहीं है तो फटाफट वो चैनल नेम आप रख लेना। और एक चीज़ और आप जान लो कि अभी जो दो हज़ार तेईस चल रहा है, जब चीज़ें अपडेट हो चुकी हैं, यूट्यूब हमेशा ही अपने आप को अपडेट करते ही रहता है, तो नई अपडेट के अकॉर्डिंग आप अपने नाम को एक बार जब चेंज करते हो तो उसके बाद फिर चौदह दिन के बाद ही अपने नाम को फिर दोबारा से चेंज कर सकते हो। यानी कि अपने चैनल का जो भी नाम आज रखा उसको अगर फिर से आप चेंज करना चाहते हो तो फिर चौदह दिन के बाद करोगे, तो इसलिए नाम आप सोच समझ कर रखना। और एक चीज़ और होता है कि हमें वेरिफिकेशन के लिए डॉक्यूमेंट्स भी अपलोड करने पड़ते हैं यूट्यूब के ऊपर, वो सब कुछ कैसे करना होता है वो भी मैं अभी इसी वीडियो में बताऊंगा। तो अब मैं लेकर के चलता हूँ सीधे अपने स्मार्टफोन के स्क्रीन पे और वहाँ पे सारी चीज़ें वन बाय वन करके स्टेप बाय स्टेप सब कुछ आपको बताऊंगा, सिखाऊंगा। तो सारी चीज़ें वन बाय वन करके सीखिएगा ताकि आप भी अपने स्मार्टफोन से अच्छे तरीके से चैनल क्रिएट कर सको। सबसे पहले हमें एक ईमेल आईडी क्रिएट करनी है, तो उसके लिए अगर आप चाहो तो क्रोम ब्राउज़र से भी कर सकते हो, जीमेल से भी कर सकते हो, यूट्यूब से भी कर सकते हो। लेकिन जीमेल और यूट्यूब से आप तभी कर पाओगे जब आपके पास ऑलरेडी कोई ईमेल आईडी होगा। तो हम डायरेक्ट क्रोम ब्राउज़र से भी कर सकते हैं, आपके फ़ोन में भी क्रोम ब्राउज़र होगा। वीडियो को पेशेंस के साथ देखिएगा, आराम से देखिएगा, तभी सब कुछ समझ में आएगा। जब क्रोम ब्राउज़र ओपन करोगे तो इस तरीके से ये सर्च बॉक्स आएगा, इसको सर्च बॉक्स बोलते हैं। इस, इस सर्च बॉक्स में इस तरीके से टाइप कीजिएगा, यहाँ पे सिंपल से टाइप कीजिएगा आप क्रिएट जीमेल अकाउंट। देखिए ऑटोमेटिक आ गया क्रिएट जीमेल अकाउंट, सर्च कर देंगे हम।
सर्च करेंगे इस तरीके से आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से जब आएगा तो नीचे आएंगे और यहाँ पे ये जो लिखा हुआ है ना create a Gmail account, simple से इस पर आप एक बार क्लिक कर देना, ठीक है। उसके बाद स्क्रॉल करके नीचे आना, यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन मिलेगा क्रिएट एन अकाउंट, सिंपल से इस पर आप क्लिक कर देना। अब इस पर जैसे ही क्लिक करोगे इस तरीके से सारी चीज़ें खुल के आ जाएंगी आपके सामने। तो यहाँ पे क्या करना है, फर्स्ट नेम लिखना है, ठीक है। तो फर्स्ट नेम की जगह पे आप अपना नाम लिखोगे, आपका जो भी नाम है, या फिर जो चैनल आप बनाना चाहते हो उससे रिलेटेड भी यहाँ चीज़ें लिख सकते हो, आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो मैं अपना नाम लिखता हूँ, मैंने यहाँ पे लिखा निशांत, यहाँ पे लिख दिया कुमार, ठीक है। अब यहाँ पे खुद से आपको कुछ भी ईमेल आईडी बना करके डाल देनी, जैसे मैं लिख सकता हूँ निशांत के ब्लॉग्स या फिर निशांत कुमार, कुछ भी जो भी मुझे लिखना हो, या फिर मेरे चैनल का नाम जो मैं रखना चाहता हूँ वो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ निशांत कुमार ब्लॉग्स। यहाँ पे देखिए दे रहा है this email is already in use, यानी कि ये ईमेल आईडी ऑलरेडी बन चुका है। तो यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन दे रहा है create a new Gmail address instead, तो इस पर मैं क्लिक करूँगा। फिर से हमें क्या करना है, कुछ और ईमेल आईडी क्रिएट करके देखनी होगी, मतलब कि ये ईमेल आईडी ऑलरेडी बना हुआ है। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ निशांत के व्लॉग्स, ठीक है, निशांत के व्लॉग्स लिखा मैंने। अब देखते हैं ये है कि नहीं, ये भी लिया हुआ है। तो देखिए यहाँ पे मुझे सजेस्ट कर रहा है निशांत के व्लॉग थ्री, तो मैं ये भी ले सकता हूँ, ठीक है। मतलब कि आप कोई भी ईमेल आईडी बनाओगे, अगर वो ईमेल आईडी नहीं बन रही है तो ऑटोमेटिक सजेस्ट करेगा, या फिर जो ईमेल आईडी ऑलरेडी किसी ने ले रखी है तो उसमें थ्री टू फोर कुछ भी अंक डिजिट ऐड कर देना, ईमेल आईडी बन जाएगी, इससे कोई दिक्कत नहीं है। अब नेक्स्ट बारी है हमारे पासवर्ड की। देखिए हमें इसीलिए ईमेल आईडी से अपना चैनल भी बनाना है, तो इसलिए पासवर्ड हेवी रखेंगे। पासवर्ड हेवी रखने का मतलब ये है कि आप अपने नाम का कुछ डिजिट यूज करना, कुछ वन टू थ्री फोर ये जो न्यूमेरिक अंक हैं इनमें से कुछ यूज करना, ठीक है, और कुछ स्पेशल कैरेक्टर्स यूज करना, तब अपना एक पासवर्ड बनाना। जैसे कि आपका नाम राम है तो आप बनाओगे राम, तो राम का आर बड़ा रखना, उसके बाद ए एम, उसके बाद लिख दिया आपने सिक्स सेवन एट, उसके बाद एट the rate या फिर हैश, इस तरीके से। तो मैं अपना एक पासवर्ड यहाँ पे क्रिएट कर लेता हूँ। और जो पासवर्ड आप यहाँ पे लिखोगे फर्स्ट बॉक्स में, सेम टू सेम वही पासवर्ड नीचे वाले बॉक्स में भी आपको लिखना होगा, ठीक है। अब दोनों जगह हमने सेम पासवर्ड लिख दिया। उसके बाद यहाँ पे देखिए नेक्स्ट का बटन है, इस पर हम क्लिक करेंगे, ठीक है। और पासवर्ड कम से कम आठ डिजिट का आपका होना चाहिए, कम से कम आठ डिजिट का। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, अपना एक फ़ोन नंबर डाल करके ईमेल आईडी को वेरीफाई कर लेना है, ये ज़रूरी है, ठीक है। ऐसे ये ऑप्शनल रहता है, लेकिन आप ये काम कर लेना ज़रूर, अपना फ़ोन नंबर डाल करके इसको वेरीफाई कर लेना। तो उसके लिए क्या करेंगे, यहाँ पे आप अपना फ़ोन नंबर डालेंगे, जो भी आपका मोबाइल नंबर है। मैं अपना फ़ोन नंबर यहाँ पे फिल करता हूँ, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे रिकवरी ईमेल एड्रेस बोल रहा है। तो अगर मान लीजिए कि आपके पास कोई ईमेल आईडी ऑलरेडी अवेलेबल है, या फिर आपके किसी भी घर के मेम्बर का कोई ईमेल आईडी है, तो यहाँ पे ज़रूर डाल देना, अभी ही डाल देना। वो इसलिए कि कभी कोई इशू हो गया आपके चैनल के साथ तो चैनल को रिकवर करना होगा, तो ये बहुत काम आएगा। तो इसलिए यहाँ पे अगर कोई ईमेल आईडी आपके पास हो पहले से, तो उसको यहाँ पे रिकवरी में याद से डाल देना। तो मैं यहाँ पे अपना एक ईमेल आईडी डाल देता हूँ। यहाँ पे मैंने अपना एक ईमेल आईडी बना दिया और यहाँ पे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ फिल कर देना है, ठीक है। जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ हो वो आप यहाँ पे फिल कर देना, ठीक है। मैं यहाँ पे एक कोई भी ऐसी रैंडमली डेट फिक्स कर लेता हूँ, या फिर जो भी है लिख सकता हूँ, लिख दिया मैंने। जेंडर पे आप मेल फीमेल जो भी हो आप सेलेक्ट कर लेना, मेल कर दिया मैंने। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे आप क्लिक करोगे, जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो ये जो नंबर दे रहा है इस नंबर पे वो बोलेगा, मतलब जो नंबर आपने फिल किया उस पर सिक्स डिजिट का वेरिफिकेशन कोड जाएगा। तो सेंड पे आप क्लिक करना। सेंड पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपके फ़ोन नंबर पे जिस नंबर को आपने फिल किया उस पर एक सिक्स डिजिट का ओ टी पी जाएगा, वो ओ टी पी यहाँ पे फिल करके वेरीफाई करना है आपको। तो मेरा ओ टी पी आ गया है, वो मैं यहाँ पे फिल करता हूँ। उसके बाद यहाँ पे वेरीफाई पे क्लिक करता हूँ। अब जैसे ही मैं वेरीफाई पे क्लिक करूँगा उसके बाद यहाँ पे यस I am in कर देना आप। तो अब यहाँ पे स्क्रॉल करके नीचे आना, I agree पे आप क्लिक कर देना, ठीक है। अब आपका ईमेल आईडी कंप्लीट हो चुका है, मतलब कि आपका ईमेल आईडी बन चुका है। अब हमें क्या करना है, नया अपना यूट्यूब चैनल का प्रोसेस स्टार्ट करना है, मतलब कि अपना चैनल हमें यहाँ पे क्रिएट करना होगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें हो गई। अगर आप चाहो तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करना आप। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करोगे तो देखिए यहीं पे आपको यूट्यूब का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। जस्ट यहीं पे ये सारी चीज़ जब होंगी तो यहीं पे आप करके कर सकते हो। जैसे मैंने यूट्यूब पे क्लिक किया, अब यहाँ पे यूट्यूब पे क्लिक करूँगा तो ये ऑटोमेटिक लेकर के चले जाएगा मुझे यूट्यूब के एप्लीकेशन पे, ठीक है। यूट्यूब के एप्लीकेशन पे हमें लेकर के चला आया, ठीक है। या फिर डायरेक्टली आप यूट्यूब के एप्लीकेशन को ओपन कर सकते हो और यहाँ पे क्लिक करना है, ठीक है। ऊपर क्लिक करेंगे आप, उसके बाद यहाँ पे क्लिक करना। यहाँ पे क्लिक करोगे आप तो जो ईमेल आईडी आपने अभी बनाया है वो ईमेल आईडी यहाँ पे शो कर रहा है, तो अच्छी बात है। नहीं तो अगर आप चाहो तो यहाँ पे प्लस पे क्लिक करके उस ईमेल आईडी को यहाँ पे ऐड करोगे, ठीक है। मैंने प्लस पे क्लिक किया, प्लस पे क्लिक किया और जो ईमेल आईडी अभी आपने बनाया, मतलब कि जो जो ईमेल आईडी मैंने अभी बनाया वो ईमेल आईडी मुझे यहाँ पे ऐड करनी है, तो वो ईमेल आईडी मैं यहाँ पे अभी ऐड करूँगा। ईमेल आईडी डाला हमने, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे हम। अब नेक्स्ट पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पासवर्ड को बोलेगा, तो जो पासवर्ड अभी आपने बनाया था वो पासवर्ड यहाँ पे फिल करेंगे। और पासवर्ड अगर हो सके तो आप कहीं पे लिख के रख लेना ताकि हमेशा आपको याद रहे। पासवर्ड मैंने फिल किया, अब मैंने नेक्स्ट पे यहाँ पे क्लिक किया है। अब जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा तो ये देखिए ये लॉगिन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे यस I am in पे आपको सिंपल से क्लिक कर देना है, फिर I agree पे आपको क्लिक कर देना है। स्टेप्स एकदम से नॉर्मल तरीके से सारी चीज़ें समझेंगे ताकि आप एक बार में ही अपना चैनल बना लो, ठीक है। तो थोड़ा सा वक्त लगेगा, इसलिए वीडियो में कंटिन्यू बने रहिएगा। और ये उसके बाद ऑटोमेटिक गूगल सर्विसेज यहाँ पे वेरिफिकेशन करेगा, मतलब कि ये ऑटोमेटिक हो जाएंगे आपके फ़ोन में। उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। अब देखिए हम वापस से यूट्यूब के ऐप, ऐप पे आ गए ऑटोमेटिक। अब यहाँ पे मैं देखिए क्लिक करता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैंने क्लिक किया। अब देखिए यहाँ पे देखिएगा आप ऊपर में कि ऑटोमेटिक जो ईमेल आईडी अभी मैंने डाला था वो यहाँ पे साइन इन हो चुका है, ऑटोमेटिक हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे आप सिंपल से एक, एक बार क्लिक करना, ठीक है। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करोगे तो उसके बाद सेकंड ऑप्शन मिलेगा your channel, ठीक है। Your channel पे आप एक बार क्लिक करना। अब your channel पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिक सारे ऑप्शंस आ रहे हैं। क्रिएट चैनल का ऑप्शन हमें मिल रहा है, ठीक है। अभी क्या करेंगे, यहाँ पे नेम है, यहाँ पे क्लिक करेंगे, ठीक है। अब आपको अपने चैनल का क्या नाम रखना है अभी आप देख लो, जो भी नाम रखना है आप अभी ही रख दो। जैसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ अपने चैनल का नाम निशांत के व्लॉग्स, ठीक है, निशांत के व्लॉग्स। वैसे मैं व्लॉग बनाऊंगा कि नहीं मुझे खुद नहीं पता, मैं यहाँ पे रख देता हूँ निशांत के व्लॉग्स।
लिख दिया मैंने। उसके बाद यहाँ पे मैंने सेव पे क्लिक किया। सिंपल से नाम में ज़्यादा थ्री टू वन या फिर कुछ एम वगैरह लिख के या फिर सत्तर के व्यूज ऐसा कुछ लिख करके मत बनाइएगा, फालतू नेम, सिंपल से नेम बनाइएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ऑटोमेटिक आपको हैंडल भी मिल जाएगा। देखिए मेरे हैंडल यहाँ पे अगर मैं क्लिक करूँ तो निशांत के एट the rate Nishant के व्लॉग्स ये हैंडल मुझे मिल रहा है, ठीक है। मैं ये हैंडल रखूँगा ही क्योंकि मेरे चैनल से मिलता जुलता है। तो निशांत के व्लॉग्स मेरा हैंडल हो गया, चैनल का नाम हो गया। अब यहाँ पे पिक्चर यानी कि आपके चैनल का लोगो, तो उसके लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। अगर आपने कोई चैनल लोगो बना कर रखा है वो आप लगा सकते हो या फिर डायरेक्टली आप खुद की तस्वीर लगा सकते हो, ठीक है। और चैनल लोगो कैसे बनाना होता है उसके ऊपर मैंने वीडियो बनाई है, लिंक डिस्क्रिप्शन मैंने दे रखी है, वहाँ से जाकर के आप देख सकते हो। मैं क्या करता हूँ, अपनी कोई एक तस्वीर यहाँ पे लगा देता हूँ। जैसे कि मान लीजिए कि ये पिक्चर मैंने क्लिक की, ठीक है, और यही मुझे रखनी है अपने अपने प्रोफाइल पिक्चर के रूप में, मतलब अपने चैनल के रूप में, अपने चैनल के लोगो के रूप में सेलेक्ट किया मैंने। अब यहाँ पे देखिए ऑप्शन है save a profile picture, simple से आप क्लिक कर देना, ठीक है। अब ये मेरा प्रोफाइल पिक्चर यहाँ पे लग गया। तीनों स्टेप्स यहाँ पे हमने कंप्लीट कर लिए। प्रोफाइल पिक्चर यहाँ पे लगा दिया, चैनल का नेम हमने रख लिया जो भी मुझे रखना था, अब उसका हैंडल भी हमें मिल गया। ये तीनों स्टेप्स हो गए। अब यहाँ पे एक ऑप्शन है क्रिएट चैनल, सिंपल से मैंने इस पर क्लिक किया। क्रिएट चैनल पे मैं जैसे ही क्लिक करूँगा हमारा यूट्यूब चैनल यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा, मतलब कि हमारा एक चैनल बन जाएगा। अब देखिए हमारा यहाँ पे एक चैनल बन गया। अब यहाँ पे प्लेलिस्ट है, चैनल है, ये सब कुछ तो अभी खाली ही रहेंगे ना, ठीक है। यहाँ पे अबाउट सेक्शन है, ये भी खाली रहेगा, ठीक है। उसके बाद अब क्या करोगे आप, यहाँ पे जो पेंसिल का ऑप्शन ये दिख रहा है आपको, सिंपल से इस पर आप क्लिक करना। अब इस पर आप क्लिक करोगे तो देखिए ये जो एरिया है, ये एरिया है, यहाँ पे हम क्या लगाते हैं, चैनल बैनर लगाते हैं, ठीक है। तो चैनल बैनर कैसे बनाना है अपने फ़ोन से, उसके ऊपर मैंने वीडियो बनाई है, उस वीडियो को एक बार ज़रूर देख लीजिएगा ताकि आप एक बार में ही चैनल बैनर बना सको। क्योंकि चैनल बैनर अगर नहीं बना पाओगे आप, उसके लिए बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती है, लोगों से बन नहीं पाती हैं। तो मैंने एक सिंपल स्टेप बताया है, वो वीडियो जरूर देख लेना आप, आपसे बन जाएगा। और चैनल बैनर अगर आपको लगाना है तो यहाँ पे आप क्लिक करना, क्लिक करने के बाद यहाँ पे चूज फ्रॉम your photos पे क्लिक करना, ठीक है। यहाँ पे हमने क्लिक किया। अब जैसे ही यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो आपके फ़ोन की गैलरी यहाँ पे ओपन हो जाएगी। तो जो भी अगर आपने कुछ बना करके रखा है उसको आप सिलेक्ट कर लेना, ठीक है। तो देखिए मैंने तो कोई ऐसा कुछ अभी बना करके रखा हुआ नहीं है, तो मैं यहाँ से कोई चाहूँ तो रैंडमली पिक्चर सेलेक्ट कर सकता हूँ। जैसे एक ये है, इसको मैंने सेलेक्ट किया, ठीक है। तो ये मैंने सेलेक्ट किया, तो इसको मैं किस तरीके से रखना चाहता हूँ, इसको ये तो बहुत जूम है, इसको मैं इस तरीके से करूँगा तो ये छोटा होता जाएगा। देखिए इस तरीके से छोटा हो रहा है, तो ये मैं बस ऐसे ही ले रहा हूँ, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ पर लगा देता हूँ, ठीक है। ये डेस्कटॉप पे कैसे दिखेगा, ऑल डिवाइस पे कैसे दिखेगा, वो सब कुछ यहाँ पे शो हो रहा है। तो इसी को मैं यहाँ पे लगा देता हूँ। जैसे इसको मैंने यहाँ पे लगा दिया, उसके बाद मैं क्या करूँगा, सेव पे क्लिक करूँगा। जैसे ही सेव पे क्लिक करूँगा वो हमारा चैनल बैनर यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। देखिए ये बैनर अप्लाई हो गया, मैं बस ऐसे ही आपको बता रहा हूँ, हो गया। और ये देखिए ये हमारा चैनल का U R L, it means कि एट the rate Nishant के vlogs, YouTube dot com at the rate Nishant के व्लॉग, ये हमारे चैनल का यू आर एल बन गया, ठीक है।
उसके बाद ये है डिस्क्रिप्शन, तो डिस्क्रिप्शन में हमें अभी कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं है। ये है privacy, keep all my subscription private, तो इसको हम प्राइवेट ही रखेंगे। ये इनेबल है दोनों, तो इस दोनों को इनेबल ही रहने देंगे। मतलब कि ये दोनों इनेबल रहेगा तो मतलब आपने किसको किसको सब्सक्राइब करके रखा है ये सिर्फ आप देख सकते हो और कोई नहीं देख सकता। यूट्यूब एप्लीकेशन के थ्रू हम अपने नए चैनल को बनाने के लिए जो कुछ भी कर सकते थे वो सब कुछ हमने कर लिया। अब क्या करना है हमें कि हमें अब अपने YouTube channel को क्रोम ब्राउज़र में ओपन करना है, वो भी डेस्कटॉप मोड में। तो चलिए हम क्रोम ब्राउज़र में चलते हैं। अब इसमें हम क्या लिखेंगे, यूट्यूब यूट्यूब साइन इन लिखना आप, ठीक है। यूट्यूब साइन इन लिख करके सर्च करना आप, ठीक है। यूट्यूब साइन इन लिख कर मैंने सर्च किया है। अब यहाँ साइन इन वाले ऑप्शन पे मैं क्लिक करूँगा, ठीक है। तो ये ऑटोमेटिक आपको यूट्यूब के ऐप पर लेकर के चला आएगा, ठीक है, क्योंकि ये बाय डिफ़ॉल्ट रहता है। लेकिन उसके बाद ये फिर से ऑटोमेटिक आपको क्रोम ब्राउज़र पर लेकर चला आएगा। और अगर ऐसा आपके फ़ोन में नहीं हो रहा है, आपको प्रॉब्लम हो रही है, तो एक वीडियो की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, उसको देख लेना आप कि कैसे डेस्कटॉप मोड में यूट्यूब को ओपन करते हैं। अगर आपके साथ ऐसा ना हो रहा हो तो, लेकिन अगर डायरेक्ट क्रोम ब्राउज़र में ओपन हो जाए तो अच्छी बात है, क्योंकि सेटिंग्स हम जो भी बाकी की हैं यूट्यूब की सेटिंग्स, वो सब कुछ हम क्रोम ब्राउज़र में ही कर सकते हैं, जितने भी सारी चीज़ें होती हैं। तो इसलिए यूट्यूब को आपको क्रोम ब्राउज़र में उसके डेस्कटॉप मोड में ओपन करना ही होगा। यहाँ पे हम यूट्यूब को डेस्कटॉप मोड में ओपन कर चुके हैं। अगर डेस्कटॉप मोड में नहीं करना आता आपको तो यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करोगे, ठीक है, यहाँ पे डेस्कटॉप साइट पे क्लिक करोगे तो ये ऑटोमेटिक ये डेस्कटॉप साइट में कन्वर्ट हो जाता है। देखिए ये डेस्कटॉप डेस्कटॉप साइट में कन्वर्ट है। उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे आप चैनल को जो चैनल का जो मेरा लोगो है यहाँ पे मैंने क्लिक किया और यहाँ पे जो अभी हमने चैनल बनाया था उसको हमें यहाँ पे ऐड करना है। तो यहाँ पे स्विच अकाउंट का ऑप्शन है, देखिए मैं जूम करके दिखाता हूँ। यहाँ पे स्विच अकाउंट का ऑप्शन है, इस पर मैंने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद जो चैनल मैंने बनाया था वो नीचे में है, देखिए निशांत के व्लॉग्स, इसको मैंने क्लिक किया, सिंपल से इसको मैंने क्लिक किया। अब निशांत के व्लॉग्स जो मेरा यूट्यूब चैनल है वो यहाँ पे आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे आने के बाद देखिए ऑटोमेटिक बहुत सारे ऑप्शंस आपको दिखेंगे। तो ये सब कुछ कैसे करना है मैं वन बाय वन करके पहले आपको समझाता हूँ। इस पर आगे मैं पहले यहाँ पे यूट्यूब पे यूट्यूब के लोगों पे क्लिक करता हूँ। देखिए मैंने यूट्यूब के लोगों पे क्लिक किया, अब हमारा यूट्यूब जैसे ओपन होता है वैसे ओपन हो गया। अब यहाँ से समझिए कि कैसे चीज़ें करनी है। अब यहाँ पे चैनल का जो लोगो है इस पर आप क्लिक करना। यहाँ पे जब आप क्लिक करोगे तो एक ऑप्शन मिलता है यूट्यूब स्टूडियो का, सेकंड वाला, इस पर आप क्लिक करना। तो हो सकता है कि ये आपको यूट्यूब के एप्लीकेशन पर रीडायरेक्ट कर दे, ठीक है, यूट्यूब के एप्लीकेशन पर लेकर चला है क्योंकि ये बाय डिफ़ॉल्ट हमारे फ़ोन में सेट रहता है। तो इसको हमें चेंज करना होगा। तो इसको चेंज करने के लिए हमें क्या करना है, यहाँ पे सेटिंग्स में आप क्लिक करना है यहाँ पे, ठीक है। सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद आपके फ़ोन की जो सेटिंग्स होती है ना उसको क्लिक करना। उसमें यहाँ पे सर्च बॉक्स रहता है, इसमें आप आना, यहाँ पे ऐप लिखना, ठीक है। ऐप लिखने के बाद सर्च कर देना, ठीक है। ऐप लिखने के बाद सर्च करोगे आप, यहाँ पे ऐप मैनेजमेंट है, इस पर आप क्लिक करना, ठीक है। क्लिक करने के बाद सबसे लास्ट में आप जाओगे तो वहाँ पे वाई टी स्टूडियो आपको मिलेगा। देखिए मैं भी जाता हूँ, यहाँ पे देखिए वाई टी स्टूडियो है, इस पर मैंने सिंपल से क्लिक किया। उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन है ओपन बाय डिफ़ॉल्ट, इस पर आप क्लिक करना। क्लिक करने के बाद ये है ना ओपन इन this app, ठीक है, इस पर आप क्लिक करना, ठीक है। ओपन इन this app को क्या करेंगे आप, do not open in this app पे हम क्लिक कर देंगे, ठीक है। या फिर ये है ना सपोर्टेड लिंक्स, ठीक है, अब इधर हम आ गए, ठीक है। अब इसको हम बंद करते हैं, ठीक है। अब हम आ गए वापस से कहाँ पे, क्रोम ब्राउज़र पे। देखिए स्टेप्स सब सिंपल से हैं, थोड़ा सा डिफिकल्ट लगेगा लेकिन आप एक बार सीखोगे तो समझ जाओगे। तो फिर हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे, आपके चैनल का जो लोगो है ना, यहाँ पे फिर से हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो वाइट यूट्यूब स्टूडियो है इस पर हम सिंपल से क्लिक करेंगे। तो अब क्या होगा, हमारे मोबाइल में जो यूट्यूब स्टूडियो एप्लीकेशन है वो ओपन ही नहीं होगा, ठीक है। अगर आपने इंस्टॉल करके रखा होगा तो वही ओपन होता है, नहीं तो ऑटोमेटिक वो क्रोम ब्राउज़र में होगा। तो वाई टी स्टूडियो का जो ऐप है वो बाद में आप इंस्टॉल करना अपने फ़ोन में, पहले इंस्टॉल ही ना करना, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा चैनल खुलेगा। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे इसको क्लोज कर देंगे, यहाँ पे इसको भी क्लोज करेंगे यहाँ पे। तो ये हमारे चैनल का मेन डैशबोर्ड हो गया, ठीक है। यहाँ से हमें वीडियोज़ अपलोड करनी होती है। अब क्या करना है, हमें चैनल की सारी सेटिंग्स करनी है। क्या क्या सेटिंग्स है, तो नीचे स्क्रॉल करेंगे आप इस तरीके से, एक सेटिंग का ऑप्शन दिखता है यहाँ पे, इस पर क्लिक करना आप। यहाँ पे यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपके YouTube channel की मेन जो सेटिंग्स होती है वो ओपन होगी। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले मैं जनरल, जनरल में यहाँ पे डॉलर्स होता है, मतलब करेंसी है। यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपके चैनल पे जो रेवेन्यू बनेगा, जो पैसे बनेगा, उसको आप किस तरह से देखना चाहते हो, डॉलर में देखना चाहते हो या फिर इंडियन रुपीज़ में या फिर किसी और रुपीज़ में। तो हम डॉलर ही रहने देते हैं, ठीक है। आप चाहो तो इंडियन रुपीज़ भी सिलेक्ट कर सकते हो, ऑप्शंस होते हैं। उसके बाद जस्ट नीचे एक ऑप्शन है चैनल का, चैनल पे आप क्लिक करना। चैनल पे क्लिक करोगे तो बेसिक इन्फो है, यहाँ पे देखिए बेसिक इन्फो में पहला जो ऑप्शन है वो है कंट्री सेलेक्ट करने का। तो यहाँ पे टैप करना, आपकी जो भी कंट्री है वो आप सिलेक्ट करोगे, ठीक है। अपने रियल कंट्री ही सिलेक्ट करना, कोई फालतू का काम आप नहीं करोगे। तो हमारी कंट्री हो गई हमारा प्यारा इंडिया, तो हमने इंडिया पे टैप किया, इंडिया हमने सिलेक्ट कर लिया, इंडिया मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया है। उसके बाद जस्ट कीवर्ड का ऑप्शन है, कीवर्ड वाले ऑप्शन पे हम आएंगे, ठीक है। यहाँ पे मैंने टाइप किया है। अब आप समझो यहाँ पे पहले कि कीवर्ड में आप टाइप क्या करोगे। तो कीवर्ड में यहाँ पे लिखना वही चीज़ है जो आपका चैनल का नेम है, उसी से रिलेटेड सारी चीज़ें लिखेंगे, तभी हमारा चैनल सर्च में आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे मैंने अपने चैनल का नाम क्या बनाया था, निशांत के ब्लॉग, मैंने यहाँ पे लिखा निशांत के ब्लॉग्स, उसके बाद कॉमा प्रेस किया, ठीक है, एंटर। कॉमा प्रेस करके जैसे एंटर करोगे एक टैग बन जाएगा, ठीक है। उसके बाद मैं लिख देता हूँ व्लॉग्स, फिर फिर कॉमा प्रेस किया, फिर एंटर, तो व्लॉग्स एक टैग बन गया, ठीक है। उसके बाद व्लॉग वीडियो, व्लॉग वीडियो, उसके बाद फिर कॉमा प्रेस किया, फिर एंटर, टैग बन गया। फिर मैं अपना नाम भी लिख सकता हूँ यहाँ पे निशांत, फिर कॉमा प्रेस किया, फिर एंटर, एक टैग बन गया। तो इसी तरीके से आपका जो चैनल है जिस टॉपिक से रिलेटेड, उससे रिलेटेड यहाँ पे कीवर्ड्स डाल देना आप, ठीक है। मैंने कुछ एक कीवर्ड्स डाल दिए, आप चाहो तो और कीवर्ड्स डाल सकते हो, ठीक है। तो ये काम आपको याद से करना है। उसके बाद अब ये चीज़ें जब हो जाएंगी तो जस्ट इसके बगल में एक ऑप्शन दिखेगा आपको एडवांस सेटिंग्स का, ठीक है। तो एडवांस सेटिंग्स में क्या क्या होता है वो मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। ये देखिए ये एडवांस सेटिंग है, इधर इस तरीके से नीचे आओगे तो यहाँ पे वही ऑप्शन है कि आप वीडियोज किस तरह के बनाते हो, मेड फॉर किड्स या फिर not made for kids. तो हम अगर बच्चों से रिलेटेड वीडियो बनाते ही नहीं हैं उनके लिए, तो हम हमेशा के लिए सेकंड वाला ऑप्शन यानी कि no set this channel as not made for kids वाला सेलेक्ट करके छोड़ देंगे हमेशा के लिए, ठीक है।
हो गया। जस्ट इसके बगल में ऑप्शन है एक फीचर एलिजिबिलिटी, इस पर आप क्लिक करना। अब इस पर क्लिक करेंगे तो जो पहला ऑप्शन है स्टैंडर्ड फीचर्स, ये इनेबल है, ठीक है, अपलोड वीडियो, क्रिएट प्लेलिस्ट, ये सब। दूसरा ऑप्शन है इंटरमीडिएट फीचर्स, यानी कि video over fifty minutes, custom thumbnail, live streaming, content I D, इसके लिए हमें इस ऑप्शन को इनेबल करना होगा। तो इस पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करना, यहाँ पे क्लिक करोगे आप तो यहाँ पे दे रहा है ऑप्शन आपको एक मिलेगा वेरीफाई फ़ोन नंबर। सिंपल से इस पर आप क्लिक करना। वेरीफाई फ़ोन नंबर पे जैसे ही क्लिक करोगे तो इस तरीके से ऑटोमेटिक सारे पॉपअप्स इसमें खुल के आएंगे, मतलब नेक्स्ट स्टेप आएगा इसमें। क्रोम ब्राउज़र में एक और पेज खुल के आता है अलग से, ऑटोमेटिक वो उस पेज पे हमें रीडायरेक्ट कर देता है। अब देखिए ये पेज रीडायरेक्ट होकर के ओपन होगा। अब जैसे ही ओपन होगा यहाँ पे हमें अपना फ़ोन नंबर फिल करना है। तो यहाँ पे पहले सेलेक्ट your country, तो यहाँ पे हम अपनी कंट्री सेलेक्ट करेंगे। हमारी कंट्री इंडिया है, मैंने सेलेक्ट किया है। उसके बाद यहाँ पे what is your phone number, तो आपका जो भी मोबाइल नंबर है जिस पे आप ओ टी पी अभी मंगाने वाले हो वो फ़ोन नंबर यहाँ पे हम फिल करेंगे। तो मैं यहाँ पे अपना एक मोबाइल नंबर फिल कर देता हूँ। उसके बाद जैसे ही गेट कोड पे आप क्लिक करोगे तो आपके उसी नंबर पे कोड जाएगा, सिक्स डिजिट का वेरिफिकेशन कोड जाएगा, वो कोड यहाँ पे आपको फिल करना है। तो देखिए मेरे पास ओ टी पी आ गया, मैंने फिल किया। उसके बाद सिंपल से सबमिट पे आप क्लिक करना। जैसे ही सबमिट पे क्लिक करोगे देखिए यहाँ पे दे रहा है फ़ोन नंबर वेरीफाइड, यानी कि हमारा जो नंबर है वो वेरीफाई हो चुका है, ठीक है। तो अब हम वापस से उस पेज पे जाते हैं जहाँ पे हमें चैनल वेरीफाई करना था। तो देखिए हमारा चैनल वेरीफाई हो चुका है। देखिए ये ऑटोमेटिक दिख रहा है ना, यहाँ पे देखिए ये इनेबल हो गया, ये इनेबल नहीं था, अब ये दूसरा ऑप्शन भी हमारा इनेबल हो चुका है, ठीक है। फ़ोन नंबर भी वेरीफाई हो चुका है, सारी चीज़ें हो चुकी हैं। अब जस्ट नीचे एक ऑप्शन है एडवांस फीचर्स, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ तो इसमें भी बहुत सारे फीचर्स हैं। देखिए create more live streaming daily, मतलब डेली आपको लाइव स्ट्रीम चाहिए, बहुत ज़्यादा वीडियोज आपको हर रोज़ अपलोड करना है अपने चैनल पे, बहुत सारे शॉर्ट्स अपलोड करना चाहते हो, तो ये सारी चीज़ें। इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। Eligibility to apply for monetization, यानी कि चैनल को मोनेटाइज करने के लिए भी इस ऑप्शन को इनेबल करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे तीन तरह के ऑप्शन हैं हमारे पास, video verification, valid I D, channel history, ठीक है। तो यहाँ पे तीनों में से किसी के थ्रू भी आप जा सकते हो, ठीक है। जैसे यहाँ पे एक्सेस फीचर पे मैंने क्लिक किया, अब एक्सेस फीचर पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखो ऑप्शन आपको मिलेगा use video verification, usually up to one day we will help you create thirty second video of yourself looking into your phone's camera. यानी कि अगर आप चाहो तो वीडियो वेरिफिकेशन कर सकते हो, यानी कि आप खुद की तीस सेकंड की कोई वीडियो बनाओगे, सामने रहकर कैमरा ओपन होगा, ऑटोमेटिक ये वेरीफाई करेंगे, ठीक है। अब दूसरा है आईडी प्रूफ, तो usually up to one day, यानी कि अगर आप चाहो तो आईडी प्रूफ के थ्रू भी अपने चैनल को वेरीफाई कर सकते हो, एक दिन का टाइम लगेगा, या फिर वीडियो के थ्रू भी आप वेरीफाई करोगे तो एक दिन का वक्त लगेगा, इससे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और जो लास्ट ऑप्शन है बिल्ड चैनल हिस्ट्री, इसके थ्रू आप मत करना क्योंकि दो महीने का वक्त लग सकता है, तो इसको हम नहीं करेंगे। दो ऑप्शंस हैं, पहला या फिर सेकंड, दोनों में से जो आपके लिए सही हो वो ऑप्शन आप सिलेक्ट कर लेना, ठीक है। जैसे ये पहला ऑप्शन है, इसके थ्रू भी आप जा सकते हो, या फिर दूसरा वाला जो है उसके थ्रू भी आप जा सकते हो, ठीक है।
यहाँ पे आपसे एक चीज़ कहना चाहूँगा कि अगर आप चाहो तो डॉक्यूमेंट के साथ वेरिफिकेशन कर सकते हो और डॉक्यूमेंट में आपके पास वोटर आईडी कार्ड या फिर ड्राइविंग लाइसेंस या फिर पासपोर्ट होना चाहिए। बाकी और कोई डॉक्यूमेंट यहाँ पे सपोर्ट नहीं करेगा, तो इसलिए ये तीनों में से कोई डॉक्यूमेंट है तो उसके साथ आप अपलोड करके आगे बढ़ सकते हो। या फिर अगर आप चाहो तो वीडियो वेरिफिकेशन कर सकते हो। सबसे आसान तरीका वही है, तीस सेकंड का वीडियो वेरिफिकेशन आपको करना होगा ऑनलाइन ही, तो वो भी प्रोसेस होता है। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आप वही प्रोसेस करना, वो आपके लिए बेस्ट रहेगा। वैसे मैं यहाँ पे आपको आईडी वेरिफिकेशन वाले स्टेप्स बताऊंगा।
जैसे दूसरा ऑप्शन मैं बताता हूँ, यूज your valid I D, उसके बाद नेक्स्ट पे आप क्लिक करना, ठीक है। उसके बाद आप क्या करोगे, गेट ईमेल, यानी get email to start verification on your phone, ठीक है। तो गेट ईमेल पे आप क्लिक करना। तो जैसे ही गेट ईमेल पे क्लिक करोगे तो we send you an email, उसके बाद डन पे आप क्लिक करना, ठीक है। अब जैसे ही डन पे क्लिक करोगे तो हो गया क्या कि आपके पास एक ईमेल सेंड की है यूट्यूब की तरफ से। तो ईमेल कहाँ आया है, हमारा जो ईमेल का जीमेल का जो अकाउंट का जो होता है वहाँ पे। तो ये देखिए, ये रहा हमारा जीमेल, ठीक है। जीमेल को आपको अपने फ़ोन में ओपन कर लेना है। जीमेल को जब आप अपने फ़ोन में ओपन करते हो तो आपको देखना होता है कि आपके पास मेल आया है कि नहीं। तो ये देखिए यहाँ पे हमारा मेल आ गया, जस्ट अभी आया, Nishant use your I D for YouTube features, ठीक है। तो इसको इस तरीके से स्क्रॉल करना आप, स्टार्ट वेरिफिकेशन का ये जो ऑप्शन दिख रहा है ना, इस पर आप सिंपल से क्लिक करना। जैसे ही इस पर क्लिक करोगे ये हमें फिर से कहाँ ले आएगा, क्रोम ब्राउज़र के ऊपर लेकर के आएगा, ठीक है। क्रोम ब्राउज़र पे वापस से हम आ गए। अब उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना। आपने जो भी डेट ऑफ बर्थ डाला होगा वो यहाँ पे शो होगा, और जो डेट ऑफ बर्थ आप डालोगे वो करेक्ट होना चाहिए, क्योंकि इसी डेट ऑफ बर्थ से वो क्या करेगा, आपको वेरीफाई करेगा। यानी कि आप जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड करोगे उस पर भी सेम डेट ऑफ बर्थ होना ही चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट पे हम क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करोगे, इस तरीके से स्क्रॉल करके आप नीचे जाओगे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पे आप क्लिक करना। अब नेक्स्ट पे जैसे ही क्लिक करोगे, अभी मैं जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा तो होगा क्या कि मेरे फ़ोन का कैमरा ऑन हो जाएगा और जो भी मेरा डॉक्यूमेंट है उसकी पिक्चर मुझे खींच करके यहाँ पे अपलोड करनी है, ठीक है। मैं यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद क्या करोगे आप, अलाउ पे क्लिक करोगे, ठीक है। अब अलाउ पे क्लिक करोगे, यहाँ पे जो कैमरा का आइकन दिख रहा है यहाँ पे, इस पर आप क्लिक करना। अब इस पर जैसे ही क्लिक करोगे आप तो आपके फ़ोन का कैमरा ओपन हो जाएगा। देखिए मेरे फ़ोन का कैमरा ओपन हो चुका है, ठीक है। अब मेरी जो भी आईडी होगी, अब यहाँ पे जैसे मैं क्लिक करूँगा तो ये यहाँ पे एक पिक्चर क्लिक हो गया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे सबमिट बटन पे आप क्लिक कर देना। सबमिट बटन पे जैसे ही क्लिक करोगे क्या होगा, वो अप्रूवल के लिए चला जाएगा। और पिक्चर अच्छी ना आए तो यहाँ पे रीटेक पे क्लिक करके आप रीटेक ले सकते हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको करनी है। जब ये सारी चीज़ें हम कर लेंगे उसके बाद यहाँ पे अपलोड डिफ़ॉल्ट्स का ऑप्शन है जस्ट इसके नीचे, ठीक है। अपलोड डिफ़ॉल्ट्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए टाइटल का ऑप्शन है, टाइटल में कुछ नहीं लिखेंगे, जस्ट इसके नीचे डिस्क्रिप्शन है। तो डिस्क्रिप्शन में आप चाहो तो कुछ कीवर्ड्स लिख सकते हो, मतलब कि डिस्क्रिप्शन में अभी यहाँ पे आप जो कुछ भी लिख दोगे ना, जब भी आप नई वीडियो अपलोड करोगे तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे ऑलरेडी लिखी रहेंगी, बार बार आपको लिखने की ज़रूरत ही नहीं होगी। जैसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ हैशटैग,
और मेरे चैनल का जो नाम है निशांत के ब्लॉग, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ निशांत के ब्लॉग्स। ये एक हैशटैग मैंने डाल दिया। मैं चाहूँ तो और कुछ भी लिख सकता हूँ, बट मैं ऐसे ही रहने देता हूँ, ठीक है। उसके बाद एंटर प्रेस कर दिया, ठीक है। उसके बाद मैं यहाँ पे एक और चीज़ आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिख रहा होगा विजिबिलिटी, यहाँ पे क्लिक करोगे आप, तीन तरह के ऑप्शन मिलते हैं, पब्लिक, प्राइवेट, अनलिस्टेड। तो आप चाहो तो पब्लिक भी यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो, मतलब कि आपने जो भी वीडियो डाली वो ऑटोमेटिक उसी समय पब्लिश हो जाए, मतलब कि सारे लोगों तक पहुँच जाए, तो आप पब्लिक सेलेक्ट कर सकते हो। टैग का ऑप्शन है, टैग्स पे क्लिक करोगे और आप जो भी वीडियो अपलोड करोगे उसके अकॉर्डिंग हमें टैग्स लिखने होते हैं। तो यहाँ पे टैग सेक्शन में ज़्यादा कुछ मत करना आप, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ अपने चैनल का नाम जरूर यहाँ पे लिख देना। बाकी जब आप वीडियो अपलोड करोगे तब आप टैग्स डालोगे। और टैग्स के बारे में आपको नहीं पता है तो आप मेरी एक वीडियो है एस ई ओ वाली, वो देखोगे आपको समझ में आ जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ निशांत के ब्लॉग्स, ठीक है, निशांत के ब्लॉग्स लिख करके कॉमा प्रेस करूँगा, उसके बाद एंटर, ठीक है, ये टैग बन गया, ठीक है। तो इस तरीके से ये सारी चीज़ें करेंगे हम। अब ये सारी चीज़ जब हो जाएंगी उसके बाद जस्ट इसके बगल में एक ऑप्शन आपको दिखेगा एडवांस सेटिंग का। एडवांस सेटिंग पे आप क्लिक करना, तो यहाँ पे ये जो ऑप्शन है स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस, इसको ऐसे ही रहने देंगे। जस्ट इसके बगल में देखिए आपको मिलेगा ऑप्शन कैटेगरी का, सबसे most important option category. It means कि आप जो चैनल बना रहे हो वो चैनल किस कैटेगरी का है, कॉमेडी का है, एजुकेशन का है, एंटरटेनमेंट का है, गेमिंग का है, म्यूजिक का है, जिस भी टॉपिक से रिलेटेड आपकी वीडियो होगी वो यहाँ पे कैटेगरी सिलेक्ट करनी होगी, ठीक है। तो अगर आपको ये चीज़ें नहीं पता है कि आपका चैनल किस कैटेगरी से रिलेटेड है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, या फिर डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो की लिंक है उसको भी देख करके आप समझ जाओगे। जैसे ये हमारा जो वीडियो है ये है व्लॉग का, तो इसको मैं चाहूँ तो how to and style रख सकता हूँ या फिर पीपल एंड ब्लॉग्स भी सिलेक्ट करके आगे जा सकता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पे how to and style he select कर देता हूँ, ठीक है। उसके बाद जस्ट इसके बगल में है वीडियो लैंग्वेज। वीडियो लैंग्वेज के ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे और हम किस लैंग्वेज पे वीडियो बना रहे हैं वो सिलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे लैंग्वेज पे हमने क्लिक किया है। अब यहाँ पे इतने सारे भाषा हैं, तो हम अपनी वीडियो को किस लैंग्वेज में बना रहे हैं, हिंदी में। मैं यहाँ पे क्या सिलेक्ट करूँगा, हिंदी। आपकी जो लैंग्वेज है वो सिलेक्ट करना आप। मैंने यहाँ पे हिंदी सिलेक्ट कर लिया, ठीक है। अब यहाँ पे टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन लैंग्वेज, तो टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन लैंग्वेज भी हम हिंदी में रखेंगे या फिर इंग्लिश में रखेंगे। तो मैं यहाँ पे टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन लैंग्वेज क्या सिलेक्ट करूँगा, इंग्लिश सेलेक्ट करूँगा, क्योंकि मैं अधिकतर इंग्लिश में ही टाइटल लिखूँगा और आप भी लिखते हो, तो हम यहाँ पे इंग्लिश सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद देखिएगा यहाँ पे है अलाउ ऑल कमेंट्स, मतलब कि अलाउ ऑल कमेंट्स पे क्लिक कर दोगे तो आपको कोई भी किसी भी तरह का कमेंट करेगा आप कमेंट सेक्शन में आ जाएगा। और ये जो ऑप्शन है ना hold potentially inappropriate comments for review, तो कोई भी लोग अगर उटपटांग टाइप के कुछ भी कमेंट्स आपको करते हैं वो कमेंट डायरेक्ट कमेंट सेक्शन में नहीं आएगा, इसके लिए ये वाले ऑप्शन को हम सिलेक्ट करते हैं, ठीक है। बस यहाँ पे ये सारी चीज़ें हैं, ये सब कुछ हमने कर लिया। अब उसके जस्ट नीचे आप आओगे परमिशन पे आप क्लिक करना, ठीक है। परमिशन पे क्लिक करोगे तो मेरा इस चैनल का परमिशन मैंने किसी को नहीं दे रखा है, मुझे देना भी नहीं है। जस्ट उसके नीचे आपको मिलेगा एक कम्युनिटी का ऑप्शन, ठीक है। तो ये कम्युनिटी का जो ऑप्शन है इसमें भी आपको कुछ भी नहीं करना है, कोई छेड़छाड़ नहीं करना है, ठीक है। ये डिफ़ॉल्ट का ऑप्शन है, तो इसमें जो अभी मैंने कमेंट सेक्शन वाला बताया वही चीज़ है, इसको ऐसे ही रहने देंगे। और यहाँ पे अगर आप चाहो तो ये जो ऑप्शन है ना यहाँ पे नीचे में ब्लॉक वर्ड्स, यहाँ पे अगर कोई वर्ड लिख दोगे आप, मतलब कि जैसे कोई आप आ, कोई कोई किसी किसी वीडियो में आ, गाली देता है, जैसे कि कोई किसी को पागल बोलता है, तो यहाँ पे इस बॉक्स में मैं अगर लिख दूँ, अगर यहाँ पे लिख दूँ पागल, तो मेरे इस कमेंट सेक्शन में कोई भी पागल वर्ड कभी लिख ही नहीं पाएगा, ठीक है। और यहाँ पे ब्लॉक लिंक्स है, अगर मैं इसको इनेबल कर दूँ तो मेरे वीडियो के कमेंट सेक्शन में कोई भी किसी भी तरह का लिंक नहीं डाल पाएगा, ठीक है। ये चीज़ें कर सकते हो आप। अब इसके बाद ये जो एग्रीमेंट का ऑप्शन है इसमें हमें कुछ भी नहीं करना होता, सारी सेटिंग्स हमने कर ली है। अब ये सब कुछ जब हो जाएगा तो ध्यान रखिएगा आप, यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिखता है, बटन रहता है सेव का, ठीक है। यहाँ पे एक बटन है सेव का, इस पर आपको क्लिक करना है, ऐसा नहीं कि कोई गड़बड़ कर देना आप, ठीक है। देखिए यहाँ पे सेव का बटन है, तो सेव पे हम एक बार क्लिक करेंगे। सेव पे जैसे ही क्लिक करोगे आप तो आपने जो भी सेटिंग्स अभी की हैं सारी सेटिंग्स सेव हो जाएंगे। उसके बाद ये सारी चीज़ें जब हो जाएंगी तो अब सिंपल से आप अपने चैनल पे काम करना शुरू करो रेगुलर बेसिस पे, मतलब कि हर रोज़ वीडियो अपलोड कर सकते हो तो हर रोज़ करो, या फिर वीक में तीन कर सकते हो तो तीन करो, जैसे कर सकते हो आप करो। तो ये सब कुछ जब आप कर लोगे उसके बाद यहाँ पे क्रिएट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना, अपलोड वीडियो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना और उसके बाद यहाँ पे सिलेक्ट फाइल पे क्लिक करना और आपकी वीडियो आ जाएगी। अब आपको यहाँ से अपने वीडियो को अपलोड करना है और अपने चैनल पे पोस्ट करते जाना है, ठीक है। और अपने फ़ोन से आप किस तरीके से अच्छे तरीके से वीडियो डाल सकते हो, किस तरीके से टाइटल टैग डिस्क्रिप्शन लिख करके अपने मोबाइल से सारे स्टेप्स कर पाओगे, उसके ऊपर मैंने फुल ट्यूटोरियल वीडियो बनाई हुई है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अगर आप चाहो तो देख करके सारी चीज़ें सीख सकते हो। अब यहाँ पे एक चीज़ और देख लीजिए, यहाँ पे ये जो डॉलर का आइकन दिख रहा है यहाँ पे, इस पर आप क्लिक करना, ठीक है। डॉलर वाला आइकन पे जब आप क्लिक करोगे तो मतलब ये मोनेटाइजेशन का सेक्शन है। तो यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे ये चीज़ दिखा रहा है आपको कि अभी आपके चैनल पे जीरो सब्सक्राइबर्स हैं, चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट नहीं हुआ है, ठीक है, कोई कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक नहीं है। तो ये सब कुछ जब आपके चैनल पे कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद यहाँ पे क्लिक कर देना आप, notify me when I am eligible, इस पर क्लिक करोगे तो जब आपके चैनल के चार हज़ार घंटे और एक हज़ार सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो जाएंगे तो ये आपको बता देगा। उसके बाद आप चाहो तो मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई कर सकते हो। और यहाँ पे टर्न ऑन पे क्लिक करके इसका टू स्टेप वेरिफिकेशन भी हम ऑन कर लेंगे, ठीक है। तो आप चाहो तो जब मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करोगे तब भी आप इनेबल कर सकते हो या फिर अभी भी इनेबल कर सकते हो। तो उसके लिए कुछ नहीं करना होता है, यहाँ पे सिंपल से क्लिक करना होता है। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना होता है और उसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे हम, ठीक है। क्लिक करने के बाद जो ईमेल आईडी हमने बनाया था, जिस ईमेल आईडी से हमने चैनल बनाया है उसको सिलेक्ट करेंगे। तो निशांत कुमार जो है, निशांत के लोग उसको सिलेक्ट किया, उसका पासवर्ड डाल के यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करोगे आप। उसके बाद आप क्या करना, नेक्स्ट पे क्लिक करना। अब जैसे ही आप यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो हो गया क्या कि ये इस तरीके से वेरीफाई करेगा इसको। और यहाँ पे टू स्टेप वेरिफिकेशन आ गया, ठीक है। जो फ़ोन आपका रहेगा फ़ोन का नाम है यहाँ पे लिखेगा। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू पे आप क्लिक करना, ठीक है।
कंटिन्यू पे क्लिक करोगे तो आपके फ़ोन का नंबर यहाँ पे आएगा, ठीक है। तो उस जो फ़ोन नंबर आपने ईमेल आईडी बनाया बनाते टाइम डाला था वही फ़ोन नंबर आएगा। उसके बाद टेक्स्ट मैसेज ये ऑटोमेटिक सेलेक्ट है, सेंड पे क्लिक करना। फिर यहाँ पे आपको एक ओ टी पी जाता है, ठीक है। तो उस ओ टी पी को यहाँ पे फिल करना है, मतलब कि आपके फ़ोन नंबर पे वो ओ टी पी गया है, उस ओ टी पी के उस ओ टी पी को यहाँ पे फिल करना है। तो यहाँ पे मैं भी अभी ओ टी पी फिल करूँगा। ओ टी पी को मैंने यहाँ पे फिल कर दिया। नेक्स्ट पे मैंने क्लिक किया। नेक्स्ट पे जैसे ही क्लिक करेंगे वो वेरीफाई करेगा। उसके बाद यहाँ पे टर्न ऑन पे क्लिक कर देना। अब क्या होगा कि टू स्टेप वेरिफिकेशन आपके यूट्यूब चैनल पे ऑन हो चुका है, यानी कि आपने अपने चैनल के हर एक सेटिंग्स कंप्लीट कर ली है, कुछ भी बाकी नहीं है। अब बस आपको वीडियोज़ बनानी है और अपने चैनल पे अपलोड करते जाना है। यहाँ पे देखिए टू स्टेप वेरिफिकेशन एक्टिव हो चुका है। तो अब आपके चैनल की हर एक सेटिंग कंप्लीट है। बस आप अपने चैनल पे वीडियो बनाओ, पोस्ट करो और रेगुलर रहो।